तेईस सितंबर से कुंभ राशि की खुलेंगे किस्मत के ताले। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार ग्रह नक्षत्रों की लगातार बदलती चाल हर किसी व्यक्ति का भाग्य प्रभावित करता है। यदि किसी व्यक्ति की राशि में ग्रहों की स्थिति ठीक है तो जीवन में सुखद नतीजे मिलते हैं, परंतु ग्रहों की स्थिति ठीक ना होने के कारण जीवन कठिनाइयां पूर्वक व्यतीत होता है। इस संसार में हर किसी व्यक्ति की राशि अलग है और सभी लोगों पर ग्रह नक्षत्रों का प्रभाव भी अलग-अलग पड़ता है। समय के साथ-साथ जीवन में बहुत से उतार चढ़ाव आते हैं, जिसका हर कोई व्यक्ति सामना करता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार आज हम आपको कुंभ राशियों के बारे में बताने वाले हैं। तेईस सितंबर से कुंभ राशि की किस्मत के ताले खुलने वाले हैं। अब कुंभ राशियों के घर बहुत सारी खुशियां आने वाली हैं। कुछ ऐसे लोगों से मुलाकात होगी जो आपके करियर के लिए मददगार रहेंगे। आप परिवार वालों की इच्छा पूरी करेंगे, जिसमें आपको सफलता मिलेगी। आपके कुछ नए दोस्त बनेंगे। आपको कुछ नए बिजनेस प्रपोजल मिल सकते हैं। जीवन साथी के साथ आपके रिश्तों में मधुरता बरकरार रहेगी। थोड़ी मेहनत से आपको किसी काम में सफलता मिलेगी। आपकी सकारात्मक सोच हितकर साबित होगी। बहुत से लोग आपके विचारों और बातों से सहमत होंगे। कार्यक्षेत्र में भी वृद्धि होगी। दोस्तों, ऐसे ही कुछ महत्वपूर्ण बातें आज की इस वीडियो में बताने वाले हैं, तो इस वीडियो को आप भी लाइक करें और माँ लक्ष्मी जी का आशीर्वाद चाहते हो तो कमेंट में जय माँ लक्ष्मी जी लिखना ना भूले। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों, अगर आप भी जीवन में हर एक मोड़ पर सफलता पाना चाहते हो तो हमारे द्वारा लिखी किताब सीक्रेट्स ऑफ द सक्सेस, इस किताब को खरीदें। यह बुक आपकी पूरी लाइफ को बदल सकती है। डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगी, अब भी जाकर इस किताब को खरीदें। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं कुंभ राशि की सामान्य राशिफल के बारे में। धन लाभ होने के प्रबल योग बन रहे हैं। प्रेम संबंधों में आप एक नई शुरुआत कर सकते हैं, इसका अवसर भी आपको मिलेगा। कहीं पुराना फंसा हुआ पैसा निकल सकता है। आप अपनी ताकत और बुद्धि के जरिए कठिन से कठिन समस्याओं का हल निकाल सकते हैं। इसके लिए आपको मदद भी समय पर मिल जाएगी। अपने बच्चों की ओर ध्यान देना आपके लिए बहुत ही जरूरी होगा। किया गया निवेश आपके लिए बहुत अधिक फायदेमंद हो सकता है। आप पर काम का दबाव अधिक रहेगा। जोश में आकर आप जरूरत से अधिक काम अपने सिर पर ले सकते हैं। आप दूसरों की समस्याओं की ओर ध्यान न दें, अन्यथा आप खुद अपना नुकसान कर बैठेंगे। अगर हम कुंभ राशि की ध्यान में रखने वाली बातों के बारे में बात करें तो काम के सिलसिले में आपको अधिक भागदौड़ करनी पड़ेगी। कार्यस्थल में अधीनस्थ लोग आपके कार्यों में मदद कर सकते हैं। बेवजह के खर्चों पर लगाम रखें। स्वास्थ्य में उतार चढ़ाव बना रहेगा। परिवार के किसी सदस्य से अनबन होने की संभावना बन रही है।
इस राशि के लोग कोई भी निवेश करने से बचे। निवेश करने के लिए यह समय ठीक नहीं है। किसी करीबी मित्र से मुलाकात करके आपका मन काफी खुश रहेगा। प्रेम संबंधित मामलों में कुछ समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं। विद्यार्थियों को पढ़ाई में ध्यान देना होगा। अगर हम कुंभ राशि की धनराशि फल की बात करें तो पेशे में मान्यता, पुरस्कार और अच्छे परिणाम आपकी प्राथमिकता है, जिसके लिए इस समय आप हर संभव प्रयास कर रहे हैं। अपनी क्षमताओं का मूल्यांकन करने से आप नए अवसर पा सकते हैं। इस समय सार्वजनिक मामलों और फालतू विवादों से दूर रहना बेहतर रहेगा। आपको अपने प्रियजनों का भरपूर प्रेम और स्नेह प्राप्त होगा। किसी समस्या या बाधा का सामना भी कर सकते हैं। अगर हम कुंभ राशि की करियर राशिफल के बारे में बात करें तो अपने करियर के संबंध में आपने जो अच्छा काम किया है उसके लिए आपको खुश होना चाहिए। ये पहचान बनाने के लिए आप बहुत समय से मेहनत कर रहे थे। आपके आसपास के लोग अगर आपकी मेहनत को ना पहचान सके तो भी आपको खुद की अपनी प्रशंसा करनी होगी। अगर हम कुंभ राशि की लव राशिफल की बात करें तो कार्यस्थल पर बॉस या वरिष्ठ अधिकारी से विवाद की संभावना है, इसलिए अपने शब्दों पर नियंत्रण रखें। लव लाइफ में आपको नए मौके मिलने वाले हैं, उनका भी पूरा फायदा उठाएं। कोई मनपसंद उपहार भी मिल सकता है। खुद को और अपने जीवन साथी को खुश रखने की कोशिश करें। अपने प्रियजनों के साथ समय बिताने के लिए यह समय बिल्कुल उचित है। अगर हम कुंभ राशि के स्वास्थ्य राशिफल की बात करें तो आपको अपने प्रिय लोगों का ख्याल रखना होगा। हो सकता है आपका कोई करीबी बीमार हो, वो ऐसा महसूस नहीं होने देंगे कि उन्हें कोई समस्या है। हो सकता है उनकी बीमारी छोटी सी हो, मगर फिर भी आप लापरवाही ना बरते और उन्हें आराम करने के लिए प्रोत्साहित करें। इसमें चिंता की कोई भी बात नहीं है। तो दोस्तों, यह थी कुंभ राशि के बारे में। अब बात करते हैं बुधवार के दिन ना करे ये सात काम, पड़ता है नकारात्मक असर। हर व्यक्ति चाहता है कि वह जो भी कोई काम करे उसमें उसे सफलता प्राप्त हो और वह काम बिना किसी विघ्न से पूरा हो, लेकिन उस काम के लिए जरूरी होती है शुभ शुरुआत। कई लोग बुधवार के दिन को शुभ मानते हुए कार्य करते हैं, लेकिन कुछ काम ऐसे हैं जिन्हें बुधवार के दिन किया जाए तो इसका नकारात्मक असर आपकी जिंदगी पर पड़ता है। तो आइए जानते हैं बुधवार के दिन भूलकर भी हमें कौन से काम नहीं करने चाहिए उसके बारे में। सबसे पहला है, बुधवार के दिन माँ, बहन और बेटी समान स्त्रियों का अपमान कभी भी नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से आपकी कुंडली में बुध ग्रह मजबूत होगा।
आपकी बौद्धिक क्षमता में वृद्धि होगी। आप बड़े बड़े कार्य को अपने बौद्धिक कौशल से आसानी से कर गुजरेंगे। बुधवार के दिन माँ और बहन समान महिलाओं को हरे वस्त्र या चूड़ियां दान करना होगा। दूसरा जो काम है, बुधवार के दिन आर्थिक मामलों में उधार लेन देन करना शुभ नहीं होता है। इससे आर्थिक मामलों में कामयाबी नहीं मिलती है। बुधवार के दिन उधार में दिया गया पैसा अथवा लिया गया धन लाभकारी नहीं होता है। बुधवार के दिन लिया गया कर्ज अधिक हानि की ओर ले जाता है, इसलिए ध्यान रखें कि बुधवार के दिन कोई भी कर्ज ना ले। तीसरी जो काम है, बुध ग्रह वाणी और संवाद का कारक होता है। बुधवार के दिन कड़वे वचन का प्रयोग करना बुध ग्रह को कमजोर बनाता है, इसलिए बुधवार के दिन किसी को अपशब्द नहीं बोलना चाहिए। ऐसा करने से आपके जीवन की आर्थिक परेशानियां भी दूर हो जाएंगी, घर में धन समृद्धि आएगी। चौथा जो काम है, बुधवार के दिन आर्थिक निवेश करना हानि का सौदा हो सकता है। आर्थिक हानि से बचने के लिए बुधवार के दिन भूलकर भी निवेश ना करें। निवेश करने के लिए सबसे उत्तम दिन शुक्रवार का होता है। पांचवा जो काम है, बुधवार के दिन भूलकर भी किन्नरों का अपमान नहीं करना चाहिए, बल्कि बुधवार के दिन उनका आशीर्वाद लेना चाहिए। इससे आपके कार्य सिद्ध होंगे। आपकी कोशिश ये रहनी चाहिए कि बुधवार के दिन किन्नरों को कुछ दान जरूर करें। छठा जो काम है, बुधवार के दिन पश्चिम दिशा की ओर दिशा भूल होता है। इस दिन पश्चिम दिशा की ओर यात्रा करना शुभ नहीं माना जाता है, इसलिए बुधवार के दिन पश्चिम की ओर यात्रा नहीं करनी चाहिए। बुधवार के दिन गणपति महाराज की आराधना करना शुभ होता है। आखिरी और सातवां जो काम है, पति की लंबी और दीर्घायु के लिए सुहागिन महिलाओं को बुधवार के दिन काले वस्त्रों का प्रयोग नहीं करना चाहिए। इसके साथ ही न ही शादीशुदा महिलाओं को बुधवार के दिन काले रंग के आभूषणों को धारण करना चाहिए। इस दिन हरे वस्त्रों का प्रयोग करना लाभकारी माना जाता है। तो यह थे कुछ सात काम जो कि बुधवार के दिन नहीं करने चाहिए। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर करेगा, साथ ही हमारे चैनल Trending Rashifal को सब्सक्राइब करेगा। तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।